नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SIKSHA CITY के यूट्यूब चैनल में। आज है 3 मार्च का दिन और 3 मार्च के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के प्रश्न बन सकते हैं उन सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के प्रश्नों को आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के दिन के कौन-कौन से इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के प्रश्न बन सकते हैं। पहला प्रश्न हमारा है, लोकसभा स्पीकर ओम बिरला द्वारा गर्भवती महिलाओं के पोषण हेतु राजस्थान से आरंभ किए गए अभियान का क्या नाम है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो हाल ही में हमारे जो लोकसभा स्पीकर हैं ओम बिरला जी, इनके द्वारा गर्भवती महिलाओं के पोषण हेतु राजस्थान के कोटा में, ये शहर आप याद रखिएगा, राजस्थान के कोटा में एक अभियान लॉन्च किया गया। इस अभियान का नाम है सुपोषित माँ अभियान, यानी ऑप्शन जो इसका बी है हमारा बिल्कुल सही है। इस अभियान का नाम है सुपोषित माँ अभियान तथा इसको लॉन्च किया गया है राजस्थान के कोटा शहर में, किसके द्वारा? तो लोकसभा स्पीकर ओम बिरला के द्वारा। तो आप इसे याद रखिएगा। अब यह अभियान किसके लिए है? तो इस अभियान के तहत, यह जो सुपोषित माँ अभियान है इसके तहत गर्भवती महिलाओं और नवजात बच्चों के स्वास्थ्य को दुरुस्त बनाए रखने की कोशिश की जाएगी। इस अभियान का लक्ष्य क्या है? तो यह जो सुपोषित माँ अभियान है इसके तहत गर्भवती महिलाओं और नवजात बच्चों के स्वास्थ्य को दुरुस्त बनाया रखा जाएगा तथा इस अभियान के तहत टोटल एक हज़ार, आप यहाँ देखिएगा, इस अभियान के तहत टोटल एक हज़ार गर्भवती महिलाओं को नौ महीने तक पोषक तत्वों से भरपूर भोजन की किट भी मुहैया कराई जाएगी। तो इस अभियान का क्या नाम है? तो सुपोषित माँ अभियान। इसको राजस्थान के कोटा शहर में लॉन्च किया गया है, किसके द्वारा? तो लोकसभा स्पीकर ओम बिरला के द्वारा। तो इतनी चीजें आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किस दिन पूर्व प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई की जयंती मनाई जाती है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो प्रतिवर्ष 29 फरवरी के दिन हमारे देश के पूर्व प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई जी की जयंती मनाई जाती है। तो ऑप्शन इसका ए बिल्कुल सही है, 29 फरवरी के दिन। हमारे जो पूर्व प्रधानमंत्री थे मोरारजी देसाई, इनका जन्म हुआ था 29 फरवरी सन अठारह सौ छियानवे को। अब तो 29 फरवरी सन अठारह सौ छियानवे को पूर्व प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई का जन्म हुआ था तथा ये 24 मार्च, 24 मार्च 1977 को, आप डेट याद रखिएगा, ये 24 मार्च 1977 को हमारे देश के प्रधानमंत्री बने थे तथा 10 अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे को मोरारजी देसाई का निधन हो गया था। तो इतनी चीजें आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, भारतीय रेल ने किस स्टेशन पर रेल यात्रियों और आम लोगों के लिए अपना पहला रेस्टोरेंट ऑन व्हील्स लॉन्च किया है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न।
तो हाल ही में भारतीय रेलवे ने आसनसोल में कहा, तो ऑप्शन इसका सी बिल्कुल सही है। हाल ही में आसनसोल नामक जगह पे, आसनसोल जो कि एक रेलवे स्टेशन है, यहाँ पे रेल यात्रियों और आम लोगों के लिए जो भारतीय रेल है उसने अपना पहला रेस्टोरेंट ऑन व्हील लॉन्च किया है। तो ऑप्शन इसका सी बिल्कुल सही है, आसनसोल में। अगला प्रश्न हमारा है, वर्ष 2020 में विश्व उत्पादकता कांग्रेस का आयोजन निम्नलिखित में से किस देश में किया जाएगा? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो पूरे 45 वर्षों बाद आप याद देखिएगा, यह जो विश्व उत्पादकता कांग्रेस का आयोजन है यह भारत में किया जाएगा। पूरे 45 वर्षों के बाद भारत में इसका आयोजन किया जा रहा है। पिछली बार इसका जो आयोजन था यह भारत में किया गया था कब? तो पिछली बार 1974 में विश्व उत्पादकता कांग्रेस का आयोजन भारत में किया गया था। अब पुनः 45 वर्षों बाद वर्ष 2020 में विश्व उत्पादकता कांग्रेस का आयोजन पुनः भारत में किया जाएगा। तो ऑप्शन इसका ए बिल्कुल सही है, आप याद देखिएगा भारत में, तथा इसका जो आयोजन है बेंगलुरु शहर में किया जाएगा 6 मई से लेके 8 मई के मध्य। कब? तो इसका जो आयोजन है 6 मई से लेके 8 मई के मध्य बेंगलोर में इसका आयोजन किया जाएगा। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा इसकी इस वर्ष की थीम रखी गई है उद्योग 4.0। क्या है? तो इस वर्ष की इसकी थीम है उद्योग 4.0 नवाचार और उत्पादकता। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, किस भाषा के लेखक रिचर्ड जॉन पैस का हाल ही में निधन हो गया है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो हाल ही में रिचर्ड ऑन पैस का निधन हो गया है तथा यह जो लेखक थे यह कोंकणी भाषा के लेखक थे। तो ऑप्शन इसका डी बिल्कुल सही है, कोंकणी भाषा के लेखक थे रिचर्ड जॉन पैस, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। तो ऑप्शन इसका जो डी है बिल्कुल सही है, आप इसे याद रखिएगा, 1 मार्च के दिन इनका निधन हो गया है। अगला प्रश्न हमारा है, किस राज्य सरकार ने बिना हाइजीन रेटिंग वाले फूड बिजनेस ऑपरेटर के ऑनलाइन भोजन डिलीवरी पर रोक लगाने का निर्देश जारी किया है? तो हाल ही में जो पंजाब की गवर्नमेंट है, आप याद देखिएगा, हाल ही में जो पंजाब की गवर्नमेंट है उसने इस प्रकार का डिसीजन लिया है कि बिना हाइजीन रेटिंग वाले फूड बिजनेस ऑपरेटर जो होंगे उनकी ऑनलाइन भोजन डिलीवरी पर रोक लगाई जाएगी। तो ऑप्शन इसका ए बिल्कुल सही है। उन सभी ऑनलाइन भोजन डिलीवरी जो ऑपरेटर होंगे जिनके मतलब जो फूड की रेटिंग होगी वो हाइजीन अगर नहीं पाई जाएगी तो उनकी जो ऑनलाइन डिलीवरी सर्विस है उसको बंद कर दिया जाएगा पंजाब की गवर्नमेंट के द्वारा। तो आप इसे याद देखिएगा, पंजाब की गवर्नमेंट ने ऐसा दिशा निर्देश जारी किया है। तथा यह जो दिशा निर्देश है कब से लॉन्च, मतलब कब से लॉन्च किया जाएगा, तो 30 अप्रैल से पंजाब में यह दिशा निर्देश लॉन्च हो जाएगा। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किस दिन भारत में नागरिक लेखा दिवस यानी कि सिविल अकाउंट्स डे मनाया जाता है? तो भारत में प्रतिवर्ष जो है सिविल अकाउंट्स डे मनाया जाता है एक मार्च के दिन, यानी जो ऑप्शन इसका सी है हमारे बिल्कुल सही है। प्रतिवर्ष एक मार्च के दिन भारत में नागरिक लेखा दिवस मनाया जाता है तथा इस वर्ष यानी कि 2020 में यह चौवालीसवां नागरिक लेखा दिवस मनाया गया है, तो आप इसे याद रखिएगा। आठवां प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किसने हाल ही में मलेशिया के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की है? तो मलेशिया के प्रधानमंत्री नए कौन बने हैं? तो इनका नाम है मोहिउद्दीन यासिन, यानी ऑप्शन जो इसका डी है हमारा बिल्कुल सही है। हाल ही में मोहिउद्दीन यासिन जो है ये मलेशिया के नए प्रधानमंत्री बने हैं, तो ऑप्शन इसका डी बिल्कुल सही है। आपको पता होगा कि महातिर मोहम्मद इससे पहले मलेशिया के राष्ट्रपति मतलब प्रेसिडेंट मतलब सॉरी प्रधानमंत्री थे महातिर मोहम्मद, इससे पहले उन्होंने हाल ही में अपने पद से इस्तीफा दे दिया है तथा इनके इस्तीफा देने के बाद नए जो मलेशिया के प्रधानमंत्री बने हैं वो बने हैं मोहिउद्दीन यासिन, तो आप इसे याद रखिएगा। मलेशिया की राजधानी है क्वालालंपुर तथा यहाँ की जो ऑफिशियल करेंसी है मलेशिया की वो क्या है? रिंगित। क्या है? तो रिंगित जो है यह मलेशिया की ऑफिशियल करेंसी है। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किस दिन विश्व भर में शून्य भेदभाव दिवस को मनाया गया? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो पूरे विश्व में जो है शून्य भेदभाव दिवस मनाया गया एक मार्च के दिन, तो ऑप्शन जो इसका सी है हमारा बिल्कुल सही है। पूरे विश्व में एक मार्च के दिन शून्य भेदभाव दिवस को मनाया गया, तो ऑप्शन जो इसका सी है हमारा बिल्कुल सही है तथा इसकी थीम आपके लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। तो जो पूरे विश्व में एक मार्च को शून्य भेदभाव दिवस मनाया गया, इसकी इस बार की थीम रखी गई थी महिलाओं और लड़कियों के खिलाफ शून्य भेदभाव। आप थीम नोट डाउन कर लीजिएगा, महिलाओं, महिलाओं और लड़कियों, आप याद रखिएगा महिलाओं और लड़कियों के खिलाफ शून्य भेदभाव इस वर्ष की थीम थी शून्य भेदभाव दिवस की, जो एक मार्च के दिन मनाया गया। अगला प्रश्न हमारा है, राफेल नडाल जो कि स्पेन के टेनिस खिलाड़ी, यहाँ पे याद रखिएगा राफेल नडाल जो हैं एक स्पेन के टेनिस खिलाड़ी हैं, इन्होंने हाल ही में किस स्पर्धा में जीत दर्ज कर, करके अपने करियर का पचासीवां एकल टेनिस खिताब जीता है? तो हाल ही में मैक्सिकन ओपन, तो आप याद देखिएगा ऑप्शन इसका भी बिल्कुल सही है। हाल ही में मैक्सिकन ओपन में जीत दर्ज करके जो राफेल नडाल है इन्होंने अपने करियर का पचासीवां एकल टेनिस खिताब जीत लिया है, तो ऑप्शन इसका बी बिल्कुल सही है, मैक्सिकन ओपन जीत के। तथा ये जो राफेल नडाल हैं ये स्पेन के टेनिस खिलाड़ी हैं।
अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में भारत ने किस देश को 40 मिलियन डॉलर में रडार की आपूर्ति करने के लिए एक समझौता किया है? तो हाल ही में भारत ने पूरे 40 मिलियन डॉलर का एक सौदा किया है अर्मेनिया के साथ। तो ऑप्शन जो इसका ए है हमारा बिल्कुल सही है। तथा भारत अर्मेनिया देश को टोटल जो है रडार बेचेगा, मतलब रडार देगा भारत को 40 मिलियन डॉलर में। तो आप इसे याद रखिएगा, 40 मिलियन डॉलर की डील हुई है भारत और अर्मेनिया के मध्य। तथा यह भारत जो है टोटल चार, आप याद रखिएगा, भारत टोटल चार स्वदेशी जो स्वदेशी निर्मित रडार है वो अर्मेनिया को देगा। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा यह जो रडार है, इस रडार का नाम है स्वाति रडार। आप याद रखिएगा, इस रडार का नाम है स्वाति रडार। तथा यह जो रडार है यह बनाया गया है डीआरडीओ के द्वारा। किसके द्वारा? यह रडार बनाया गया डीआरडीओ के द्वारा। तथा टोटल चार रडारों की आपूर्ति भारत करेगा अर्मेनिया को। तथा यह जो सौदा है यह 40 मिलियन डॉलर में हुआ है। तो आप इसे याद रखिएगा, ये आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जाएगा। आज का लास्ट प्रश्न हमारा है, किस राज्य ने विधायकों की स्थानीय क्षेत्र विकास निधि को तीन करोड़ रुपए प्रति वर्ष तक बढ़ा दिया है? तो जो किसी भी राज्य के जो विधायक होते हैं उनको जो उनके क्षेत्र के विकास के लिए जो उनको विधायक निधि में फंड दिया जाता है, तो उन फंड को अब दो करोड़ से बढ़ाकर तीन करोड़ रुपए कर दिया गया है। तो ऐसा कदम जो उठाया है वो उठाया गया है उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट के द्वारा। तो उत्तर प्रदेश के जो विधायक होंगे उनकी जो विधायक निधि होती है, उनको जो फंड मिलता है उनके स्थानीय क्षेत्रों का विकास करने के लिए, अब वह फंड दो करोड़ रुपए से बढ़ाकर तीन करोड़ रुपए कर दिया गया है। तो ऐसा डिसीजन उठाया गया है उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट के द्वारा। तो ऑप्शन जो इसका सी है हमारा बिल्कुल सही है, तो आप इसे याद रखिएगा। अब विधायकों को उनके स्थानीय क्षेत्र विकास निधि में जो फंड दिया जाता है वह दो करोड़ से तीन करोड़ रुपए कर दिया गया है उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट के द्वारा। तो आप इसे याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है, यहाँ के राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल और मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ। तथा उत्तर प्रदेश का जो लखनऊ शहर है, उत्तर प्रदेश का जो लखनऊ शहर है, यहाँ पे डिफेंस एक्सो एक्सपो का भी आयोजन किया गया था इस बार, तो इसे भी आप याद रखिएगा। इस बार का जो डिफेंस एक्सपो था 2020 का, इसका भी आयोजन लखनऊ में ही किया गया था, तो इसे भी आप याद रखिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमने टोटल 12 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को कवर कर लिया था, कर लिया है, जो कि आज के करंट अफेयर्स पे आधारित है 3 मार्च के। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.